हेलो दोस्तों सभी किसान माययोग नमस्कार अब हम आपको आज बताते हैं नया देशी जुगाड कल्टिवेटर के साथ यह अपने भाई इसमें डिजल डालते हुए जुगाड में यह है इसका एंजन यह है अपने लोडिंग टेमपू का एंजन जो बनवाया गया है बाईक म बैटके इसको कंट्रॉल किया जाता है और यह अपना इसके साथ दवाई स्प्रे करने का पंप भी लगाया हुआ है इसे पीछे ड्रम रखे दवाई स्प्रे भी कर सकते हैं दोनों काम करता है यह और यह अपना कल्टिवेटर सिस्टम है जो देशी तरीके से बनाया हुआ ह यह बीना आदमी के भी चल सकता है और एक बंदा पीछे इसको पकड़ के भी चला सकता है अभी आपको इसको चला के बताते हैं कैसे क्या इसका सीन रहता है यह अपना भाई इसको स्टार्ट करते हुए अपने पुराणी मोडल की तरह है जो रसी से खेंच के स्टार्ट किय कोई ज्यादा खरचा भी नहीं है और इसको आप इसको इतना मोड़ीपाई कर सकते हो आप कर सकते हैं स्पोरा इसको आपको इस साथ कर नाया हुआ अभी इसको बाई चलाएगा और दिशे तुन कल्टिवेटर लगे हैं इसको बोलते हैं यह बिना आद्मी के भी कल जाते हैं अभी वाई उपने इक्ष्रा लगाने के लिए यह इसको अपन देशी बाजा में तुनके कहते हैं यह इसको अलग से दो तीन कोई जिटना आदमीं परे पास वो चला सकते हैं लगा सकते और देखेगा आप और इसमें यह इसको इठाने के लिए अपन देशी गुजार्नि ब और तीनों को जोड़ने के लिए ये एक स्वाइट इंदन लगाई हुई है इसमें फीन नट लगाती है इसे इस इनों एक साथ होगा अब देखेगा ना कोई दिना आजी इनने पकड़ा है और चल रहा है आगाँ से और यह सिंगल है जो अपने बगलू भाई चला रहे है अलग से इसमें अलग से और एक दो बंदे हो तो अपने एक दो और लगाएके चलाओ पाच छे चार पीन यह ओटोमेटिक है इनके हेंडल की दिया हुआ है आप अपने बर्गी से पकड़ के एड़ेश भी कर सकते हो तो पर नीचे करना हो जो भी करना हो